जिंदगी में सफल होने के लिए बुद्धिमान की जरूरत नहीं है, थोड़ा सा पागलपन होना जरूरी है, तभी जाकर आपको सफलता मिलेगी। आज की क्लास होगी आप सभी के लिए Agniveer और साथ में DelhiPolice के लिए Jeet Batch अपना साइंस का रहेगा, जिसमें टॉपिक रहेगा अपना भोजन पोषण और स्वास्थ्य। क्या रहेगा? भोजन पोषण और स्वास्थ्य। तो बिना किसी देरी के क्लास का आगाज करेंगे। एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए। बात करते हैं भोजन पोषण और स्वास्थ्य की। आपका जो Jeet Batch है, जो Army, DelhiPolice, CRPF और पटवार SSC के लिए साइंस की आज की रामबाण की तरह साबित होने वाली आज की क्लास। तो बिना किसी देरी के क्लास का आगाज करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं भोजन। जीवधारियों को जीवित रहने के लिए भोजन की आवश्यकता होती है, आप सभी को पता है भोजन की आवश्यकता ही होती है। प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा, खनिज एवं विटामिन भोजन के मुख्य अंग होते हैं। और साथ ही में सुविधा की दृष्टि से भोजन को तीन भागों में बांटा जा सकता है। कितने भागों में बांटा जा सकता है? तीन भागों में बांटा जा सकता है। ठीक है, बिल्कुल सर। बात करते हैं प्रमुख घटक की, तो प्रोटीन घटक कौन से होते हैं? प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और वसा और खनिज लवण, और साथ ही में विटामिन जो मुख्य दृष्टि से घटक होते हैं। बात करते हैं भोजन शरीर की क्रियाओं को संचालित रखने, वृद्धि एवं विकास के लिए आवश्यक है। अब पहली बात तो इसमें से यह क्वेश्चन बनता है कि शरीर में जो क्रियाओं के लिए, जो संचालित रखने के लिए या वृद्धि के लिए या विकास के लिए किसकी आवश्यकता होती है? आपकी भोजन की आवश्यकता होती है। ठीक है, बिल्कुल। साथ में स्क्रीनशॉट लेते जाइए या लिखते जाइए, क्योंकि क्लास कम समय में सटीक क्वेश्चन होंगे, तो साथ में स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बाद में लिखते जाइए। अब बात करते हैं आगे की, अगले क्वेश्चन की बात करेंगे। आगे बात करते हैं संतुलित आहार। तो संतुलित आहार क्या होता है, इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं कि वह भोजन जिसमें सभी पोषक तत्व है उचित मात्रा में विद्यमान हो, संतुलित आहार कहलाता है। उचित मात्रा में पोषक तत्व है, पोषक तत्व जितने भी होते हैं आपके सारे के सारे पोषक तत्व उचित मात्रा में उपस्थित हो, वह संतुलित आहार होता है। मतलब पूरी एनर्जी देने वाला होता है, वो आपका संतुलित आहार होता है। कमर कस लीजिए, साइंस की क्लास इंपॉर्टेंट क्लास होगी, चाहे आपके Army के लिए हो चाहे DelhiPolice के लिए हो। Army में सबसे ज्यादा क्वेश्चन अगर पूछे जाते हैं तो साइंस के पूछे जाते हैं 50 में से, तो वो आपकी इंपॉर्टेंट रहेगी। तो साइंस वाले कमर कस लीजिए, क्योंकि साइंस इंपॉर्टेंट रहेगा आप सभी के लिए और DelhiPolice वालों के लिए भी, चाहे वो SSC की भी तैयारी कर रहे हो, चाहे आपकी CRPF या Ptwari की तैयारी कर रहे हो। साथ में लिखते जाइए। बात करेंगे आगे कि संतुलित आहार में कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन, खनिज, विटामिन एवं जल की संतुलित मात्रा का होना आवश्यक है, तभी वो संतुलित आहार कहलाएगा। संतुलित आहार कौन कहलाएगा? जिसमें कार्बोहाइड्रेट भी हो, वसा भी हो, प्रोटीन भी हो और खनिज हो, और साथ में विटामिन के साथ में जल की संतुलित मात्रा में होना आवश्यक है, तभी वो जाकर संतुलित आहार कहलाता है। ठीक है, बिल्कुल सर, साथ में लिखते जाइए। फिर आगे की बात करेंगे।
अब आगे की बात कर लेते हैं कि कुपोषण कौन सा होता है, इसके बारे में चर्चा करते हैं। तो कुपोषण वह भोजन होता है जिसमें सभी पोषक तत्व उचित मात्रा में नहीं होते हो। क्या होता है? जिस भोजन के अंदर जो पोषक तत्व होते हैं वो उचित मात्रा में नहीं होते हैं, वो आपके कुपोषण कहलाता है। और ऐसे भोजन लेने से कोई भी व्यक्ति कुपोषण का शिकार हो जाता है। जिस भोजन में पोषक तत्व नहीं होते हैं वो कुपोषण का शिकार हो जाता है। वास्तव में कुपोषण व्यक्ति के शारीरिक विकास की स्थिति है जो असंतुलित अथवा अपर्याप्त आहार के कारण अथवा व्यक्ति के किसी रोग के कारण पोषकों के अवशोषण अथवा स्वांगीकरण का क्षमता के अभाव से उत्पन्न होती है। क्या होती है? कुपोषण। ठीक है, जिसमें पोषक तत्व उपस्थित न हो, सीधी सी बात यही है, वह भोजन जिसमें पोषक तत्व उपस्थित न हो वह कुपोषण भोजन कहलाता है और कुपोषण का शिकार हो जाते हैं। एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर आगे की बात करेंगे। एक बार जूम कर देते हैं, फिर आगे की बात कर लेते हैं। अगली बात करते हैं भोजन के प्रमुख घटक। तो भोजन के प्रमुख घटक कौन कौन से होते हैं? शरीर के ऊतकों के निर्माण या टूटी फूटी कोशिकाओं की मरम्मत के लिए। जब शरीर की कोशिकाएं टूट जाती है या कहीं एक्सीडेंट हो जाता है तो एक्सीडेंट की मरम्मत के लिए, या कहीं लग जाती है तो घाव आने के लिए या मरम्मत के लिए, तो शरीर के ऊतकों के निर्माण अथवा टूटी फूटी कोशिकाओं की मरम्मत अथवा आवश्यक ऊर्जा एवं ऊष्मा की प्राप्ति के लिए पोषक तत्वों की आवश्यकता पड़ती है जो भोजन से प्राप्त होती है। किससे प्राप्त होती है? भोजन से प्राप्त होती है। और भोजन में सारे पोषक तत्व है जो प्रमुख घटक होते हैं वो इसमें सम्मिलित रहते हैं। बात करते हैं भोजन के प्रमुख घटकों की, जिसमें प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा व खनिज लवण प्रमुख रूप से होते हैं। ठीक है, अब बात करेंगे आपके कार्बोहाइड्रेट की। तो कार्बोहाइड्रेट ऐसा होता है जो सबसे जल्दी एनर्जी देता है। क्या करता है? सबसे जल्दी ऊर्जा देने वाला कौन सा घटक है आपका? घटक कौन सा हो गया? कार्बोहाइड्रेट। बात करते हैं वसा की, तो वसा में सबसे ज्यादा एनर्जी होती है, वसा में सबसे ज्यादा ऊर्जा होती है, पर सबसे लेट उत्पन्न होती है, सबसे लेट एनर्जी देती है, जबकि होती सबसे ज्यादा वसा में होती है, फैट में होती है। बात करेंगे इसके आगे, साथ में लिखते जाइए। अगले क्वेश्चन की बात करेंगे। बात करते हैं प्रोटीन की। किसकी? प्रोटीन की बात करते हैं। तो प्रोटीन के बारे में बात करते हैं कि प्रोटीन में कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन व नाइट्रोजन व फास्फोरस, नाइट्रोजन व फास्फोरस आपके पाए जाते हैं। नाइट्रोजन फास्फोरस पाए जाते हैं। मुख्यतः आपके कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन ही पाए जाते हैं और साथ में आपके नाइट्रोजन और फास्फोरस भी पाए जाते हैं। ठीक है लाडले, किस में पाए जाते हैं? प्रोटीन में पाए जाते हैं। बिल्कुल। अब बात करेंगे आगे कार्बोहाइड्रेट की। तो कार्बोहाइड्रेट की बात करें तो यह कार्बन, हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन का कार्बनिक यौगिक होता है। किसका होता है? कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का। CHO याद रखना आप तो, क्या? CHO, carbon hydrogen oxygen होता है। किसमें? आपके कार्बोहाइड्रेट में होते हैं। किसमें होता है? कार्बोहाइड्रेट में होता है गुरुजी। ठीक है, बिल्कुल सर। बात करेंगे ये जल में घुला कार्बन है। किसमें? जल में घुला कार्बन होता है। कौन सा? कार्बोहाइड्रेट। ठीक है, बिल्कुल सर। अब बात करेंगे इसके आगे, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए एक बार सभी बच्चे। अब आगे की बात करते हैं। अगले आप बात करेंगे वसा की। किसकी? वसा की या फैट की। तो वसा सबसे अधिक ऊर्जा होती है। वसा में क्या होता है? सबसे अधिक ऊर्जा होती है, जबकि कार्बोहाइड्रेट होता है जिसमें सबसे जल्दी एनर्जी मिलती है। कौन? कार्बोहाइड्रेट। कार्बोहाइड्रेट सबसे देखा जाए तो आपके केले में कार्बोहाइड्रेट ज्यादा होती है। जैसा कि देखा होगा, हमने आपको बार बार बताया भी है, ब्रह्मास्त्र सीरीज में भी ये क्वेश्चन आया था, उस समय भी हमने बताया था कि केले में सबसे ज्यादा कार्बोहाइड्रेट होता है। और जो खिलाड़ी होते हैं वो मैदान में केले खाते हैं, जब थकान हो जाती है तो खेलते खेलते केले खाते हैं, क्योंकि उसे तुरंत एनर्जी मिलती है आपको। बात करेंगे वसा से प्राप्त होती है क्या एनर्जी प्राप्त होती है सबसे ज्यादा? सबसे ज्यादा एनर्जी किसमें होती है? आपके वसा में होती है, फैट में होती है। ठीक है, बात करते हैं कार्बन, ऑक्सीजन तथा हाइड्रोजन का कार्बनिक यौगिक है। किस किस का? कार्बन, हाइड्रोजन और oxygen. Same as it is carbohydrate की तरह कार्बन, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन का यह प्रमुख कार्बनिक घटक है, जैसा कि आपका कार्बोहाइड्रेट था। बात करेंगे आपके एक स्वस्थ एवं युवा व्यक्ति को प्रतिदिन ग्राम वसा की आवश्यकता पड़ती है कि रोज आपकी जो एनर्जी होती है उस एनर्जी की आपको या वसा की जरूरत होती है, क्योंकि सबसे ज्यादा एनर्जी इसी में होती है। भले इसको खपत करने में ज्यादा टाइम लगता है, कि एनर्जी मिलने में ज्यादा समय लगता है, क्योंकि इसे एनर्जी प्राप्त होने में समय इसलिए लगता है क्योंकि इसमें जो एनर्जी होती है वो फैट के रूप में होती है। बात करेंगे वसा घी, दूध, तेल, मांस से प्राप्त होती है। इन सब में क्या होता है? फैट होता है, वसा होती है। तेल में भी आपकी वसा होती है, दूध में भी वसा होती है और मांस में भी वसा होती है। सबसे ज्यादा किसमें होती है? आपके मांस में वसा होती है। एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर आगे की बात करेंगे। एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर बात करेंगे आगे की। बात करते हैं विटामिन की। किसकी बात करते हैं लाडले? विटामिन की बात करते हैं। आज का सेशन बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा, जितने भी आपके वो भोजन पोषण तत्व है सारा का सारा कवर करा देंगे, कम समय में पूरा क्वेश्चन आपको कंप्लीट करा देंगे। विटामिन की बात करते हैं तो विटामिन जो आपके एक कार्बनिक यौगिक है, ये भी क्या है? कार्बनिक यौगिक। कार्बोहाइड्रेट क्या है? वो भी एक कार्बनिक घटक के यौगिक है। वसा क्या है? वो भी एक कार्बनिक घटक के यौगिक है। वो दोनों किसमें? कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के घटक है। और विटामिन है जो एक शरीर की रोगों से रक्षा तथा सामान्य वृद्धि के लिए आवश्यक होता है। विटामिन क्या होता है? जो कार्बन यौगिकों और शरीर के रोगाणु से रक्षा करता है। विटामिन में एनर्जी नहीं होती है, याद रखना। आपके Army में क्वेश्चन पूछा गया था, निम्न में से किसमें एनर्जी नहीं होती है? वसा, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और विटामिन। तो उसका राइट ऑप्शन होगा आपका विटामिन। विटामिन में कोई भी एनर्जी नहीं मिलती है, कोई भी ऊर्जा नहीं मिलती। ये बार बार आपके एग्जाम में पूछा गया है मेरे शेर। बात करेंगे आगे, विटामिन बी व सी जल में तथा ए, डी, ई और के वसा में घुलनशील है। किसमें घुलनशील है? वसा में घुलनशील है। इसके बारे में हमने पहले भी चर्चा की है जब विटामिन का अपना चैप्टर आया था उसमें, तो वहां जाकर भी आप पूरी डिटेल से देख सकते हो। बात करते हैं एक बार इसकी, इससे पहले एक लाइन देख लेते हैं। खनिज लवण जिसका कार्य ऊतकों के निर्माण करना होता है। इसका कार्य क्या होता है? ऊतकों का निर्माण करना मेन कार्य होता है। अब बात करेंगे थोड़ी सी विटामिन की, थोड़ी सी बात कर लेते हैं। विटामिन बी व सी किसमें घुलनशील है? जल में घुलनशील है। जैसा कि हमने कहा था कि जब सर से पानी ऊपर निकल जाता है तो अपन क्या कहते हैं? भैंस गई पानी में। ऐसा ही तो बोलते हैं कि भैंस गई पानी में, और पानी को वैसे जल भी बोला जाता है, जल तो नीर अंबु बोला जाता है, इसका पर्यायवाची होता है। तो भैंस से क्या बना? बी, और स से बना सी, बी और सी, भैंस, भैंस गई पानी में। तो बी और सी तो आपके जल में घुलनशील है, बाकी शेष जो भी बचे हैं आपके सारे के सारे वसा में घुलनशील है। तो शेष से और कौन कौन सा बच गया आपका? ए बच गया, बी और सी आपके जल में घुलनशील हो गए, तो डी, ई और के ये आपके वसा में घुलनशील हो गए। ठीक है, अब बात करेंगे आपके ए की, डी की, ई की और के की बात कर लेते हैं। एक बार थोड़ा सा विवरण देख लेते हैं। बात करेंगे विटामिन ए की। विटामिन ए से अभी तक अगर सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछा गया था तो विटामिन ए की कमी से रोग होता है, वो रोग के बारे में पूछा गया है। तो विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? रतौंधी होता है। कौन सा होता है? रतौंधी रोग होता है, जो सबसे ज्यादा पूछा गया है। ठीक है, बिल्कुल। अब बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। किसकी? अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। बात करते हैं अभी विटामिन बी की। किसकी बात करते हैं? विटामिन बी की बात कर लेते हैं। तो विटामिन बी की कमी से कौन सा रोग होता है? Berry berry. कौन सा होता है? बेरी बेरी रोग होता है। ठीक है सर, बिल्कुल। बात करते हैं विटामिन सी की। किसकी बात करते हैं? विटामिन सी की बात कर लेते हैं। विटामिन सी की बात करें लाडले, तो विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है? स्कर्वी रोग होता है। कौन सा होता है? स्कर्वी रोग हो जाता है। और एग्जाम में आज तक अगर सबसे ज्यादा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट पूछा गया है तो वो कौन सा क्वेश्चन पूछा गया है? विटामिन सी से सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछा गया है। तो विटामिन सी के बारे में थोड़ी सी और डिटेल से जानकारी ले लेते हैं कि आपके जितने भी खट्टे फल है, कौन से? जितने भी आपके खट्टे फल हैं, जितने भी खट्टे फल हैं, उन सभी खट्टे फलों में आपके विटामिन सी होता है। इसके अलावा आपके जितने भी पीले फल हैं, किससे? पीले फल, जितने भी पीले फल हैं, इन पीले फलों में आपके विटामिन सी होगा। ठीक है, अब बात करते हैं पीले फलों के अलावा पीला पीला कौन सा हो गया आपका? एक तो हो गया केला, एक हो गया संतरा, केला, एक हो गया संतरा। जितने भी पीले हैं सारे के सारे, सारों में विटामिन सी होगा। इसके अलावा बात करते हैं आपके आगे खट्टे फलों में, तो खट्टे फलों में आपके देख लिया जाए तो सबसे पहले देखेंगे आप आंवला की देख लो, नींबू की देख लो, आंवला, नींबू जो सबसे इंपॉर्टेंट पूछा जाता है, और आंवले में सबसे ज्यादा विटामिन सी पाया जाता है, ठीक है, बिल्कुल सर। अब बात करेंगे इसके आगे, विटामिन सी हो गया। एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए मेरे शेर शेर नहीं हो, क्योंकि बड़ा इंपॉर्टेंट चैप्टर चल रहा है आपका, जो एग्जाम की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण है। बात करेंगे आगे, अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, इसमें विटामिन डी की, स्क्रीनशॉट ले लिया, बिल्कुल सर। अब बात करते हैं विटामिन डी की। तो विटामिन डी किससे प्राप्त होता है सर? विटामिन डी हमने पूछा था, हमने बताया भी था, विटामिन डी का मतलब किससे प्राप्त होता है? डी से बना डीके सर। कौन सा बना? डी से बना डीके सर। और डीके सर आपके लिए कड़ी मेहनत करते हैं, लगातार रहते हैं, जी जान लगाते हैं, अपनी पसीना निकालते हैं, अपना जी जान मेहनत करके आप सभी को वर्दी पहनाने के लिए। तो डी से डी के मेहनत करते हैं, पसीना निकालते हैं। पसीना किससे होता है? धूप से होता है, और धूप से प्राप्त होता है कौन सा विटामिन आपका? विटामिन डी प्राप्त होता है। कौन सा होता है? Vitamin D, याद रहेगा बिल्कुल सर। बात करेंगे विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग हो जाता है, कि विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है आपका? रिकेट्स रोग होता है। कौन सा? रिकेट्स रोग। और ये रोग कौन सा होता है गुरुजी, इसके बारे में थोड़ा सा बताइए। बिल्कुल बताएंगे। रिकेट्स रोग होता है जो आपके बुढ़ापे के अंदर जो हड्डियों में दर्द होने लगता है वो होता है। और बात करते हैं बच्चों में, बच्चों में जो हड्डियों का टेढ़ा होना, बच्चों की हड्डियों का टेढ़ा होना आपके विटामिन डी की कमी से होता है। और बुढ़ापे में हड्डियों के ज्यादा दर्द करना लग जाता है, टेढ़ी मेढ़ी हो जाती है, वो आपके विटामिन डी की कमी से होता है। अब बात करते हैं इसके आगे विटामिन ई की, वो भी बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा कि कौन सा, कि गुरुजी विटामिन ई कौन सा है? विटामिन ई, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। अब विटामिन ई की बात कर लेते हैं, तो विटामिन ई की कमी से कौन सा रोग होता है? इंटरेस्टिंग है, बहुत बार पूछा भी गया है, तो इसके बारे में एक बार चर्चा कर लेते हैं सभी बच्चे। एक बार सेशन को सभी बच्चे शेयर कर दीजिए। बिल्कुल। अब बात कर लेते हैं विटामिन की आगे ई की। ई पी से कौन सा होता है आपका? विटामिन ई की कमी से सबसे पहले बात करते हैं बांझपन की। किसकी? बांझपन की। और बांझपन किससे होता है? विटामिन ई की कमी से होता है, ठीक है, बिल्कुल सर। इसके अलावा विटामिन ई को क्या कहा जाता है? सौंदर्य विटामिन या ब्यूटी विटामिन। सौंदर्य विटामिन, सौंदर्य विटामिन किसको कहा जाता है? आपके विटामिन ई को कहा जाता है। और विटामिन ई की कमी से बांझपन भी होता है। बात करते हैं तेलीय बीज, जितने भी तेलीय बीज है उन सभी में विटामिन ई होता है। तेलीय बीजों में विटामिन ई होता है मेरे सिर, ठीक है, बिल्कुल सर। बांझपन हो गया, सौंदर्य विटामिन, तेलीय बीज, तेलीय बीजों में विटामिन ए हो जाता है, ठीक है, बिल्कुल सर। साथ में लिखते जाइए, बड़ा इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग रहेगा। सुंदरता बढ़ती है किससे? आपकी विटामिन ई से।
सुंदरता बढ़ती है। ठीक है, बात करें सब्जियों में भी विटामिन ई होता है, तो सब्जियों का भी प्रचुर रूप से खाइए और सुंदर हो जाइए। ठीक है सर, बिल्कुल। अब बात करेंगे इसके आगे की। लिख लिया एक बार सभी बच्चे? बिल्कुल। अब एक बार आपके जो पोषक तत्व होते हैं सारे में विटामिन होता है और विटामिन बड़ा इंपॉर्टेंट आपका चैप्टर रहता है। तो एक बार सेशन को सभी बच्चे शेयर कर दीजिए और एक बार वापस रिपीट कर लेते हैं और देख लेते हैं कौन सा इसमें चैप्टर कहां से रहा है। अब बात करें वापस रिपीटेशन की, एक बार बात करते हैं रिपीटेशन में आपकी स्टार्टिंग में करते हैं कि आपका जो DelhiPolice का आज का बेस था जिसमें Army Agniveer 2023 के लिए Jeet Batch, जिसमें भोजन पोषण और स्वास्थ्य से रिलेटेड। एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए और कॉपी पेन साइड में रख दीजिए और स्टार्ट करते हैं। आज वापस रिपीटेशन कर लेते हैं कि भोजन जीवधारियों को जीवित रहने के लिए भोजन की आवश्यकता होती है। प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा, खनिज एवं विटामिन भोजन का मुख्य अंग है। संतुलित या सुविधा की दृष्टि से भोजन को तीन भागों में बांटा जा सकता है। बात करते हैं भोजन शरीर की क्रियाओं को संचालित रखते हुए या रखने की दृष्टि से वह विकास में की दृष्टि से आवश्यक होता है। ठीक है, बिल्कुल सर। इसके अलावा बात करते हैं आगे, बात करते हैं संतुलित आहार की। किसकी बात करते हैं? संतुलित आहार की बात करते हैं। तो संतुलित आहार वह होता है जिसमें भोजन, जिसमें सभी पोषक तत्व उचित मात्रा में विद्यमान या संचरित होते हैं, जिसे संतुलित आहार कहते हैं। कि वह भोजन जिसमें सभी पोषक तत्व उचित मात्रा में होते हैं, विद्यमान होते हैं, या उसे संतुलित आहार कहा जाता है। ठीक है, बिल्कुल सर। अब बात करेंगे इसके आगे, आगे बात कर लेते हैं आपके संतुलित आहार में कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन और साथ ही में खनिज, विटामिन एवं जल की संतुलित मात्रा आपका होना उसमें आवश्यक होता है। ठीक है, बिल्कुल सर, इसकी शॉर्ट ले लिया। आगे बात करेंगे आपके कुपोषण की। तो कुपोषण वह भोजन जिसमें सभी पोषक तत्व उचित मात्रा में नहीं होते हो। जब उचित मात्रा में नहीं होंगे तो आपका वो कुपोषण भोजन कहलाएगा, और कुपोषण भोजन जिसमें पोषक तत्व नहीं होंगे तो वो इंसान कुपोषित का शिकार होगा। और वास्तव में कुपोषित व्यक्ति शारीरिक विकार की दृष्टि से असंतुलित अथवा अपर्याप्त आहार के कारण या व्यक्ति में किसी रोग के कारण पोषक तत्वों या अपोषण के कारण स्वांगीकरण हो जाता है। जाहिर सी बात, सीधी सी बात इतनी सी है कि जिस भोजन में पोषक तत्व नहीं होंगे वो कुपोषित भोजन कहलाएगा और कुपोषण का शिकार हो जाएगा और वह इंसान आपका जल्दी ही बीमार हो जाएगा। ठीक है, बिल्कुल सर। और कुपोषण के जो स्वांगीकरण की जो क्षमता है वो उसका अभाव से उत्पन्न होती है।
अब बात करते हैं आगे, इसके शॉट ले लिया बिल्कुल सर। अब बात करेंगे आगे भोजन के प्रमुख घटकों की। तो शरीर में ऊतकों के निर्माण में और टूटी फूटी कोशिकाओं की मरम्मत में आवश्यक एनर्जी या ऊर्जा एवं ऊष्मा की प्राप्ति के लिए पोषक तत्वों की आवश्यकता पड़ती है और भोजन से प्राप्त होते हैं। आपके पोषक तत्व किससे प्राप्त होते हैं? भोजन से प्राप्त होते हैं। और इन पोषक तत्वों से ऊतकों का निर्माण होता है, टूटी फूटी कोशिकाओं की मरम्मत होती है, इसलिए आपके भोजन के प्रमुख घटक की आवश्यकता होती है। और भोजन के जो प्रमुख घटक कौन कौन से होते हैं आपके? प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा और खनिज लवण, ये प्रमुख घटक होते हैं। इसके अलावा आपका विटामिन भी घटक होता है, पर उससे एनर्जी नहीं मिलती, ये एग्जाम में बार बार पूछा जाता है। अब बात करेंगे आगे प्रोटीन की। किसकी बात करते हैं? प्रोटीन की। तो प्रोटीन क्या होता है लाले? जो प्रोटीन में कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, साथ ही में नाइट्रोजन, फास्फोरस भी पाए जाते हैं। साथ ही में बात करेंगे आपके कार्बोहाइड्रेट की। तो कार्बोहाइड्रेट में मेरे शेर जो आपके कार्बोहाइड्रेट में हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन का कार्बनिक यौगिक होता है। किसका होता है? कार्बन, हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन का कार्बनिक यौगिक होता है। इसके साथ ही यह जल में घुला कार्बन होता है, जल में घुला कार्बन होता है। बात करेंगे आगे वसा की। वसा की बात करते हैं गर्जी, तो वसा से रिलेटेड भी बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो मेरे सर वसा सबसे अधिक एनर्जी देता है या सबसे अधिक ऊर्जा होती है और वसा से ही प्राप्त होती है। सबसे ज्यादा एनर्जी किससे प्राप्त होती है? एग्जाम में बार बार पूछा जाता है, वेरी इंपॉर्टेंट, लगा लेना इसको। तो लाडले वसा से सबसे ज्यादा एनर्जी प्राप्त होती है। इसके अलावा कार्बन, ऑक्सीजन तथा हाइड्रोजन का कार्बनिक यौगिक होता है। किसका यौगिक होता है? कार्बन, हाइड्रोजन और आपका कार्बन, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन का कार्बनिक यौगिक होता है। कौन? वसा। बात करेंगे एक स्वस्थ व युवा शक्ति को प्रतिदिन आपके वसा की आवश्यकता होती है। वसा किन किन में होती है गुरुजी? दूध में होती है, तेल में होती है और मांस में भी होती है, और मांस से ही भी प्राप्त होती है। तो सबसे ज्यादा आपकी फैट किस में होती है? वैसे मांस में। किस में होती है? मांस में सबसे ज्यादा वसा होती है। अब बात करेंगे आगे विटामिन की। विटामिन कोई भी एनर्जी नहीं मिलती, विटामिन से कोई भी आपकी एनर्जी नहीं मिलती है, यह भी ध्यान में रखना बड़ा इंटरेस्टिंग है, इंपॉर्टेंट भी है, एग्जाम में बार बार पूछा जाता है मेरे शेर। तो कोई भी एनर्जी नहीं मिलती विटामिन से। विटामिन एक कार्बनिक यौगिक है जो शरीर के रोगों से रक्षा तथा सामान्य वृद्धि के लिए आवश्यक होता है। किसके लिए आवश्यकता होता है लाडले? जो रोगों से रक्षा तथा सामान्य वृद्धि के लिए आवश्यक होता है। इसके अलावा बात करते हैं भैंस गई पानी में, एक अपनी ट्रिक थी, भैंस गई पानी में, ठीक है, बहुत बार बोला भी जाता है। तो ब से बना बी, स से बना सी, बी और सी सारे के सारे जल में घुलनशील है। इसके अलावा जो भी बचे शेष वो सारे के सारे वसा में घुलनशील है। अब बात करते हैं बी सी जल में घुलनशील हो गए तो ए डी ई के आपके वसा में घुलनशील हो जाते हैं। और खनिज लवण है जो इनका कार्य ऊतकों का निर्माण करना होता है। इनका निर्माण खनिज लवण का, ऊतकों का निर्माण करना इसका कार्य होता है। अब बात करेंगे विटामिन ए की कमी से रतौंधी रोग होता है, विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी रोग होता है, विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग होता है। और खट्टे फलों में और पीले फलों में सारे के सारे में आपके कौन सा विटामिन होता है मेरे शेर? खट्टे फलों में और पीले फलों में आपका विटामिन सी होता है। और खट्टे फलों में जैसा कि मान लिया जाए आंवला, नींबू, सारे में सारे में आपके विटामिन सी होता है। और पीले फल जैसे केले, संतरा, इनमें भी विटामिन सी होता है। तो एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए। बात करेंगे इसके आगे विटामिन डी की। तो विटामिन डी से हमने बात की थी कि विटामिन डी यानी डी के सर डी बड़ा आपका धूप से प्राप्त होता है, क्योंकि धूप से पसीना आता है और धूप में कड़ी तपकर मेहनत करोगे तो भी आपको सफलता मिलेगी। बात करेंगे कमी से रिकेट्स रोग होता है। रिकेट्स रोग वो होता है जो बच्चों की हड्डियों में टेढ़ा में ना होना, और साथ में जो बूढ़ों में रोग होता है वो भी अस्थियों से रिलेटेड होता है, अस्थियां दर्द करने लग जाती है, जोड़ों में दर्द होने लग जाता है, वो भी आपके विटामिन डी की वजह से होता है। और इसके अलावा बात करें विटामिन ई की, तो बांझपन किसके विटामिन की कमी से होता है? ई की से। सौंदर्य विटामिन आपका विटामिन ई कहलाता है। सुंदरता का विटामिन या सुंदरता बढ़ती विटामिन ई से। और तेले बीज, जितने भी तेले बीज है उनमें भी विटामिन ई होता है। कौन सा होता है? विटामिन ई होता है। अब विटामिन के देखें तो विटामिन मात्र एक बचा है, और वो कौन सा बचा है आपका? विटामिन के बचा है। कौन सा बचा है? विटामिन के, विटामिन के। और विटामिन के की कमी से कौन सा रोग हो जाता है आपका? देखा जाए तो विटामिन के की कमी से गुरुजी आपका रक्त का थक्का नहीं बनता है, रक्त का थक्का नहीं बनता है। और यह पूर्ण रूप से होता है जिसमें अगर विटामिन के तो रक्त का थक्का बन जाता है मेरे शेर। ठीक है, बिल्कुल सर। तो एक बार आज के सेशन को शेयर कर दीजिए, क्योंकि आज का सेशन बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा आप सभी के लिए। एक बार सभी बच्चे शेयर कर दीजिए सेशन को। बिल्कुल आज का जो सेशन है बड़ा इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग रहा है। एक बार सेशन को दबा के शेयर कर दीजिए और इसी के बीच जल्द मिलेंगे आपके बीच में। और सुबह ब्रह्मास्त्र सीरीज लेना न भूले, और साथ ही में आपकी जो सुबह की ब्रह्मास्त्र के अलावा शाम को 6 बजे अपनी साइंस की क्लास Jeet Batch और 8 बजे मैथ्स की क्लास उससे लेना ना भूले। और साथ ही में आप सभी के लिए बड़ी खुशखबरी है कि आपका जो Jeet Batch है उसमें आपके Jeet Batch में जहां आपके नए Agniveer बैच है और वो भी उसी के साथ आपका DelhiPolice का भी बैच है, तो उससे लेना ना भूले। और इसके बीच आशा करते हैं आप सभी स्वस्थ तंदुरुस्त होंगे। और इसके बीच आपके क्लास के बीच से इजाजत लेते हैं। जय हिंद, जय भारत।